मैं केहन मौर्या और आप पहुंचा हूँ आज 12 मई सन 2018 को इमाचल के जलोडी जोत स्थान थे चार दिवसी हमारा प्रवास रहा यहां इमाचल में और काफे किसानों को हमने अरगैनिक खेती प्रती जागरूप किया किशान सबसे बात हुई यहां से बहुत सारा कुछ हमें सप्रेम भेट सरुट मिला भी मित्रों में यहां आया हूं बहुत कठिन चढ़ाई के बाद सांसे दम फूले लगा यहां देख रहा हूं इधर देखिए यह पहाड जो बर्फ से इस मई के महीने में भी बर्फ से आच् भी यहां से भागने की तैयारी में हूँ चलूंगा अब गाड़ी में कहना यह चाहता हूं मित्रों चाहता हू सबसे अचही बात जगें पर काम करते हैं हर लोगों से मिलना होता है सबसेश्गना होता है कुछ शीखते हैं ऐसे सुन्दर प्रकिति के गोंद में आके बैठते हैं जहां बहुत साइज जड़ी बूटिया है जैसे ये फूल आप देख रहे हैं इस समय आप भारी बर्म भुगा करती थी लेकिन इस साल बर नहीं पड़ी है तो मैं आद बनाओ ये हिमाजल प्रदेश क प्रदेश के फूल है जिसके यदि बात करें तो यह जंगली लहसन हमें कहीं कहीं देखने को मिला जैसे यह प्लांट है जंगली लहसन है साथ मैं पहचार पाहूं तो बहुत ही छोटा है लेकिन बहुत ही पॉस्टिकता से परिपूर ये प्लांट है मित्रों धन्यमाद दे और उन साथियों से कहना चाता हूं जो बेरोजगार हैं कि यदि आप अपना केरियर बनाना चाते हैं आप भी चाते हैं इतने सुन्दर जगह का आनंद लेना यहां कुछ पल भीताना तो जुडिये जैविक खेती अवियान से कहना कुछ नहीं है इरादा आपका मजबूत ह तो सोच पक्की है तो यह जाने आज से साथ साल पहले मैंने भी जब सोचा था तो मैं नहीं समझा था कि अभायत के आर्ट इस्टेटों में जाऊंगा अलग अलग तरह के लोगों की साधियों को सेलिब्रेट करूँगा देखूंगा और इतने अच्छे अच्छे जगह को होता तो मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि मैं आज यहां पर नहीं होता इस गर्मी के दिन में भी इतना अच्छा मौशा में मैं इंज्वाए कर रहा हूं लगना कुछ नहीं है 20,000 के चोटे से एमाउंट से जिस में आपके पूरे पैसे का प्रोड़क्ट मिलेगा गाइडलान मिलेगी आपका बिजनस इस्टाट हो जाएगा और आप ये बिजनस वहां कर सकते हैं किसान रहते हैं भारत के जिस कोने में खेती होती है जहां जहां किसान है वहां वहां इस बिजनस को हम कर सकते हैं यह बिजनस भारत में जो किसान है जो अभी खेती में अंधाधुन रासानिक पटलाई और पेस्टिशाइड डालने से रोकने का है यह अभियान हमारे अनदाता जो अपने बच्चों को अपने हाथों से डायलेक्ट या इंडायलेक्ट रूप में जहर पिला रहे हैं, उस जहर को उनके भोजन से कम करने का है, यह अभियान हर भातवासी नागरी को सुद्ध भोजन देने का है, यह अभियान हमारी जनरेशन का है, यह अभियान पूरे भा जैविक हो, केमिकल मुक्त हो, केमिकल फ्री भोजन हो